बस मैं इसलिए सोचती हूं इसलिए मैं दीन का काम करने जा रही हूं पर फिर भी मेरा साथ कोई नहीं देता हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग आप लोग अच्छे होंगे आप लोगों को सुभा की राम राम सशेकर अशलाम वालकूम तो आज का वीडियो बदा किनके के लिए आप लोग ने कर सकते मैं ही बता देती हूं उन भाईयों के लिए उन लोगों के लिए जिनको यहीं नहीं पता है कि मुस्लिम भाई लोग पांच वक्त की जो नमाज करते हैं वो क्यों करते हैं कॉमेंट में बताईएगा क्या आप लोगों पता है और जो लोग करते होंगे उन्हें तो पता होगा पर जो लोग करते ही नहीं है उन्हें सच में नहीं पता होगा उन्हें तो अपने पांच वक्त की टाइमिंग भी नहीं पता होगी पांच वक्त की टाइमिंग क्या होती है सची बताईएगा बिल्कुल जूट नहीं बोलिएगा यह सच में हमारा वीडियो आपके पास पहुंचा के आपको पता था पासवक्त की टाइमिंग चलो इनका ओर्चिनल वीडियो लिंक हमारे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा और एक मैम है रम्श शुल्तार जिनका एक में लेके भी आई हो हिजाब वाला हिजाब गर बाग कई भी बहुत ज़्यादा मस्त वीडियो था आपको पड़ते हैं इसका एक जेनरल ओवर्व्यू मिलेगा आपको इस वीडियो में लेट्स बिगेड नमाज एक इबादत का तरीका है इस फॉर्म ओफ वर्शिब इसमें हम अल्ला के सामने खड़े होते हैं and अल्ला से डायरेक्ट बातचीत करते हैं so it's also like a meditation and a direct connection with the God पांच बार नमाज पढ़ना हर मुसल्मान पर फर्ज है पहली नमाज सूरज निकलने से पहले पड़ी जाती है जिसे फजर की नमाज कहते हैं दूसरी नमाज दुपैर के वक्त पड़ी जाती है जिसे जोहर की नमाज कहते हैं तीसरी नमाज शाम के वक्त पड़ी जाती है चौती नमाज सूरज गुरूब होने के बाद पड़ी जाती है जिसे मगर्ब की नमाज कहते हैं और आखरी पांच में नमाज रात के वक्त पड़ी जाती है जिसे इशां की नमाज कहते हैं हर नमाज का एक specific time frame होता है जिसके अंदर वो नमाज पढ़नी होती है उसके बाद दूसरी नमाज का time शुरू हो जाता है तो अगर उस वक्त में नमाज नहीं पढ़ी गई तो उसका time खतम हो जाता है और उसके बाद वो नमाज नहीं पढ़ सकते वो miss हो जाती है इसलिए नमाज का टाइम हो चुका है और नमाज पढ़ने आओ जिस तरीके से नमाज दिन में पांच बार होती है पांच बार अजान भी होती है ताकि लोगों को ये पता चल होगा कि कोई Muslim मुध हो रहा है, हाथ धो रहा है अपने और लिटरली अपने पैर धो रहा है Wash Basin में डाल कर, so please do not feel awkward, यह करना जरूरी है नमाज पढ़ने से पहले, so if you see a Muslim like that, please understand कि नमाज का वक्त हो चुका है और उसे नमाज पढ़नी है, नमाज Arabic language में पढ़ी जाती है, जिसके अंदर कुरान पढ़ा जाता है, कुरान अल्ला की किताब है और इसके अंदर जिन्दगी जीने का तरीका बताया गया है, तो जब हम नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं और कुरान पढ़ना शुरू करते हैं, तो इसलाम एक ऐसा religion है जो के ये बताता है कि आपको अपने रब से बात करने के लिए किसी भी middle person या किसी भी source की जरूरत नहीं है, आप direct अपने अल्ला से बात कर सकते हैं और नमाज अल्ला से बात करने का तरीका है, अगर मैं आपको simplify करके बताऊं तो basically Muslims नमाज में अल्ला की तारीफ बयान करते हैं और अल्ला का शुकर अदा करते हैं सारी नहमतों के लिए जो अल्ला ने हमें दी, और अल्ला से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं जाने अंजाने हर इंसान से गुना हो जाते हैं तो हम ये यकीन करते हैं कि अल्ला सबसे बड़ा माफ करने वाला है तो अल्ला से अपने गुनाहों की माफी मांगते हैं बहुत ही बहतरीन और खुबसूरत किसम की दुआइं मांगते हैं हम अल्ला से और ये उमीद रखते हैं कि अल्ला हमारी दुआइं कुबूल करेगा आपने मुसल्मानों को नमास पढ़ते हुए देखा होगा और ये भी देखा होगा कि वो कुछ तरीके की उठक बैठक कर रहे हैं बिसकली वो उठक बैठक नहीं होती नमास की में चार पोजिशन होती हैं जिसमें सबसे पहले मुसल्मान अल्ला के सामने खडे होते हैं और आपने देखा होगा कि वो बहुती ज्यादा अदब के साथ खडे होते हैं इसका example इससे दिया जाता है कि पहले जमानے में जब बादशा होते थे तो जितने भी दर्बारी होते थे वो बहुत अदब से उस बादशा के सामने खड़े होते थे तो हम तो ये यकीन रखते हैं कि अल्ला इस पूरी काइमनात का बादशा है और उसके सामने हम बहुत अदब से खड़े होते हैं और नमाज शुरू करते हैं फिर हम रुकू करते हैं, रुकू is like going down in front of Allah, अल्ला के सामने हम जुक जाते हैं, इनसान इतना हमबल हो जाता है कि वो जुक जाता है अपने खुदा के आगे, फिर आती है सबसे important और सबसे खुबसूरत position वो है सज्दा, सज्दा is the ultimate submission to Allah, इनसान अपने जिस्म का सबसे उचा हिस्सा, जमीन के सबसे नीचे हिस्से पर दाल देता है, और सज्दा करता है अल्ला पर जो इस पूरी काइनात का रब है, मुस्लिम सिवाए अल्ला के और किसी को सज्दा नहीं करते क्योंकि हम ये यकीन रखते हैं कि और कोई इस लायक नहीं है कि उसे सज्दा किया जाए और लास्टली बैट कर सलाम फेरा जाता है दोनों कंदों पर जिसके बाद नमास complete हो जाती है, नमास basically एक particular direction में ही पढ़ी जाती है, जिसे किबला कहते हैं, नमास पढ़ने का एक dress code होता है, आपको decently covered होना चाहिए नमास पढ़ने के लिए, तब ही आपने देखा होगा जब नमास पढ़नी होती है, तो Muslim ladies दुपटा ओड लेती हैं, या जो gents हैं वो टोपी लगा लेत हैं, because नमास में खड़े होने से पहले, एक decent dress code होना जरूरी है, दिन में 5 बार नमास पढ़ना हर Muslim पर फर्ज है, कोई बहाना नहीं, कोई excuse नहीं, नमास पढ़नी है, तो पढ़नी है, only in certain situations, exempt होता है नमास पढ़ना, and if you wanna know in detail, उसके लिंक्स मैं description box में डाल दूगी, चाहे आप office में हो, college में हो, market में हो, school में हो, अगर नमास का वक्त हो गया है, तो नमास पढ़नी है, because we believe, के नमास और Allah top priority है, और इससे जादा important और कुछ भी नहीं, तो अगर आपसे कभी भी कोई Muslim नमास पढ़ने की permission मांगे, या कोई जगा मांगे, तो please उनकी मदद कर दिएगा specially Muslim ladies को, क्योंकि नमास पढ़ना हर हाल में बहुत ज़रूरी है, जुम्हे की नमास या Friday prayer के बारे में तो आपने सुना ही होगा, generally जो लोग नमास नहीं भी पढ़ते हैं, Friday के दिन वो मस्ज़िद में नमास पढ़ने ज़रूर जाते हैं, because Friday का दिन बहुत ज़्यादा important होता ह और जुम्हे की नमास पढ़ने जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है Muslim मर्दों के लिए, लेडीज अपने घर में ही नमास पढ़ सकती हैं, और वर्ल्ड की काफी जारी मस्ज़ितों में लेडीज भी जाती हैं मस्ज़ित में नमास पढ़ने, और तो के लिए ज़रूरी न आपको ज़रूर नोटिस करनी चाहिए, कि चाहे इंसान अमीर हो या गरीब, काला हो या गोरा, किसी भी कंट्री का हो, किसी भी एथनिसिटी का हो, कोई भी उसकी कास्ट हो, हर कोई एक लाइन में कंदे से कंदा मिला कर, एक बराबर होकर अल्ला के सामने जुपते हैं, हर इ इसिजम, कास्टिजम नहीं सिखाता, इसलाम सिर्फ और सिर्फ यूनिटी सिखाता है, नमाज पढ़ने से जिंदगी में डिसिप्लिन आता है, और इमान मजबूत होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, नमाज is a form of meditation, नमाज पढ़ने से बहतरीन सुपून मिलता है, और कोई problem से जूजरा होता है, तो नमाज पढ़ने से इनसान refocus होता है, कि life में जो भी problem चल रही है, वो चली जाएगी अगर हम उस पे सबर करें, और ultimately अल्ला से हम दौा मांगते हैं, क्योंकि अल्ला ही है, जो हमारी सारी दौाएं कुबूल कर सकता है, हमारी सारी परेशानियो को खतम कर सकता है, तो इनसान refocus हो जाता है नमाज पढ़के, नमाज पढ़ने के रूखानी यानि spiritual benefits तो हैं ही, इसके साथ साथ नमाज पढ़ने के physical benefits भी बहुत सारे हैं, for example, नमाज पढ़ने से body में blood circulation बढ़ता है, और हमारी body की earthing होती है, नमाज पढ़ने से दिल को हमारी overall health के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है, अगर मैं यह हर चीज़ डीटेल में बताने चलूंगी तो यह video बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं काफी सारी videos, description box में mention कर दूंगी, आप जाकर देख सकते हैं, और आप हैरान हो जाएंगे, के नमाज पढ़ने के physical benefits कितने सा यानि it's like a pillar, pillar के बगएर building नहीं खड़ी हो सकती, तो अगर कोई Muslim है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है नमाज पढ़ना अपना दीन कायम रखने के लिए, नमाज की खूपसूर्ती साओधिय अरेबियन countries, especially मक्का और मदीना में देखने को मिलती है, जब नमाज का टाइम होता है, तो सारी दुकाने बंद हो जाती है, सारे mods बंद हो जाते हैं, कोई भी दुकान पे, या तो शौप कीपर हो, या customer हो, सब के सब नमाज पढ़ने चले जाते हैं, और यह नहीं सोचते कि एड़े मेरा customer आया, मेरा कोई नकसान हो जाएगा, नहीं, हम यह यकीन रखते हैं कि नफ़ और नुकसान अल्ला के हाथ में हैं और जब अल्ला खुद काम्याबी की तरफ बुला रहा है तो उससे बड़ी काम्याबी और क्या होगी तो नमाज is like a mini break from everything that you're doing आप नमाज पढ़िये reconnect with your Lord and उसके बाद you can continue doing whatever you were doing क्यामत के दिन पर यकीन रखते हैं जिस दिन इनसान को अपने हर अमल का हिसाब किताब देना होगा और क्यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में किया जाएगा इसलिए बहुत जरूरी है कि नमाज का खास खयाल रखा जाए तो नमाज भीर दोक्ति सुर्व जो मैंने इस वीडियो के बारे में चरहें बाता बाते है बहुत पले में वीडियो में बनाना इस्टार्ट के आप्ट जऑ मिर को नहीं नहीं पता था तो एक भाई ने मेरें को कॉमेंट section में पुरा तो ऍोड़ा लिक के बता दीये ताव यह चावी मोत भी एंग छी ए संत्य ल्ग लेखते हैं और आगर कहीं मेरे को नहीं पता होता हां और दीग कोमेंट सहीं पूरा लिख के बता देते हैं वह यह यह है तो फिर भी मैंने दिमाग चलाया मैंने का जब मुझे नहीं पता तो ऐसे काफी लोग होंगे जिनको नहीं पता होगा तो हर किसी के पास भाई लोग कमेंट थोड़ी न करेंगे है ना तो मैंने का लाओ इस टॉपिक पे एक वीड और भाई तबे मैं अच्छी बहुत लगती है अगर कोई तारीफ लाइको तो उसकी तारीफ करना गुना नहीं है मैंने यह सुना है आप लोग पता हैं सही कह रही हूं तो इसलिए मैं क्यूट बहुत लगती है तो इनका वीडियो अच्छा था और ओबर लॉल सारा का सारा बीडियो अच्छा था और इनका लैंगवेज अच्छा था मोलेगा समझ में जाता है कापी लोगों के यसे भी वीडियो हो जाते हैं तो चला आज का वीडियो इतना ही मिल दिए मैं किसी नेक्स्ट वीडियो कि साथ में ततक के लिए अपना अभी होगो ने आए तो प्रेसा एक प्राइब अजैने का सप्सक्राइब करना सब्सक्राइब करने का पाईशा नहीं के तो नहीं कि अश्क्राइब कर दा है कि मैं भी अच्छी जगह पहुंच जाओं और मैं अपने सफने को पूरा करूं मेरा सपना क्या है आपको तो पता होगा ना नहीं पता न मेरा वही सपना है जो कि कुरान में लिखा है जो कि हर मौलाना साथ बताते हैं जो कि हर इंसान बताता है मेरा वही सपना है पता क्या तर मैं लोगों को देखती हूं, जिसे कोई फेस्टिबल आता है, तो उस पे मुझे बहुत खुशी मिलेगी, सच में फेस्टिबल आता है, हर घर में फेस्टिबल पे उनके चीजे वो चीज उपलब्द करा और जिनके घर पे वो चीज नहीं हो रही है, हो ज़दा खुशी इसी लिए मैं दीन का काम करने जा रही हूं पर पर फिर भी मेरा साथ कोई नहीं देता, मैं बहुत ज्यादा दुखी हो जाती हूं, कभी कभी हो प्लेस भी हो जाती हो पर प्लेस मैं पता क्या सोचती हूं, मैं गरीब बन्दों के लिए यो रास्ता अपना wellbeing यहूं ना, गर 生68 जहेंग से değer झाले सरी झाले समयं अर्श उतक उतक तक झाल विर समय हैं हुआ हुआ हर यरταольно 1 7 फर के सम avent़क सेयो में और मैं खाले समय हैं dogay जह झालेस के झाले से हुआ हैं microw Dag